आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरुका चदौली से इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बताने जो आ रहे हैं जहाँ पर ह्ट्री लाइन में शॉर्ट सर्किट के चलते कार में लगी भीशड आग देखते ही देखते आग ने पकड़ा विक्राल रूप भीशड आग की वज़े से कार जल कर हुई राख आग लगने की सूचना पर भारिस संख्या में ग्रामीड मौके पर एक खट्टा हो गए प्रामीडों ने पावर हाउस पोन करके बंद कराई थी लाइन एलिया थानक्षेतर के बराओं गाओं की पूरी घटना हम आपको बता रहे है चन्दौली से जहां पर आग का भीशड कहर देखने को मिला है एश्डी लाइड में शौट सर्किट के चलती कार में भीशड आग लग गई देखते ही देखते आग ने विकराल रूप ले लिया जिसके बाद कार पूरी तरह से जल कर राख हो गई और इसी पीच गाजिपूर से बड़ी ख़बर हम आपको बता रहे है जहाँ पर मिशन यूपी पर इस वक्त बीजेपी के सभी दिगज नेता लगे हुँ दिखाई दे रही है जहाँ पर जन विश्वास यात्रा की शुरुवात की जा रही है गाजिपूर में रामलीला मैदान में यात्रा का आगाज हो चुका है स्मृति इराणी ने जन विश्वास यात्रा की शुरुवात की है यूपी के सभी छे संगतन शेत्रों में यात्रा का आगाज इस वक्त किया जा रहा है गाजिपूर में इस वक्त स्मृति इराणी मौझूद है आज सूपर संडे भाजपा का देखने को मिल रहा है में गाजेपूर में स्मृती इरानी मौजूद है जिनोंने जन विश्वास यात्रा के आज शिरुवात की है और सी बीच हमीरपूर से बड़ी खबर आपको बताने जो रहे हैं या शादी समाग के दौरान दो पक्षों में हुआ वेवाद एक पक्ष ने दूसरे पक्ष की महिलाओं और पुर्षों पर चलाई जुम कर लाथिया एक यूवती इस पुरे मामले में गंभीर रूप से घायल बताई जो रही है प्रेम प्रसंग विवाद की वज़े बताया जो रहा है जिसके बाद ये मारपीट की वरदात सामने आई है ललपुरा थाराक शेतर के पौथिया गाओं का ये पुरा मामला हम आपको हमीरपुर से बता रहे है जहाँ पर मारपीत का मामला सामने आया है जहाँ शादी समारोग के दौराद दो पक्षों में भीशर विवाद देखने को मिला है आपको बता दे कि इस विवाद के चलते एक पक्ष ने दूसरे पक्ष की महिलाओ और पुर्शों पर जम कर लाठिया चलाई है इस पूरे मामले में एक इवती गंभीर रूप से खायल हो गई और शीवीच बड़ी खबर प्रियंका गांदी से जहाँ पर वो राइबरिली पहुची हुई है जहां माईला शक्ती समवाद कारिक्रम पे शामिल होने के लिए प्रियंका गांदी इस वक्त पहुची हुई है रिफाम क्लब में आयोजित हुई है शक्ती समवाद कारिक्रम प्रियंका ने प्राचीन हडुमान मंदिर का इसी क्रम में दर्शन भी किया है बढ़ी खवर बता रहे हैं प्र्यंका गादी राइबर रिली पहुँची है जहाँ पर चुर्वा मंदिर में इस वक्त वो मजूत बता ही ज़ा रही है आपको बता दे कि जिन शक्ती समभाद कारिक्रम में शामिल होने के लिए प्र्यंका इस वक्त पहुची हुई है पूरा कारिक्रम आयोजित किया जाना है इससे पहले प्रियंका ने प्राचीन हनुमान बंदिर में जाकर भगवाद के तर्शन किये प्रियका गाधी आज राइबरेली के दोरे पर बताई जारी है जहापर वो शक्ति समवाद कारिक्रम में उपस्तत होने के लिए पहुची हुई है रिफाम क्लब में ये पूरा कारिक्रम आयोजित होना है इसी कड़ी में कारिक्रम में मौजूद होने से पहले वाच्युर्व मंदर पहुची हुई थी जहापर उन्होंने हनुमान जी के दर्शन किये है महिला शक्ति समवाद कारिक्रम में हिस्सा लेने के लिए प्रियाका गाधी इस वक्त राइबरेली पहुची हुई है इसी कड़ी में समवाद कारिक्रम से पहले उन्होंने मंदर में जाकर भगव गाड़ी ने सड़क के नारे खड़े काई लोगों को भी रौन दिया हादसे में ए रिक्षा चालक सहित काई लोग घायल बताए जा रही है फिलाल घायल लोगों को इलाज के लिए अस्पिताल रेफर किया गया है पुलिस ने गाड़ी चालक को मौके से हिरासत में ले लिया तसंबल से बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे है जहार अफ़तार का कहर देखने को मिला है जहां पे काबू हुई गाड़ी ने ए रिक्षा में जोरदार ठक करवार दी इसके साथ ही गाड़ी ने सड़क के नारे खड़े काई लोगों को भी रौन दिया इस पूरे हादसे में काई लोग घायल बताए जा रहे है जिसमें ए रिक्षा चालक भी शामिल है फिलाल सभी के घायलों को लाज के लिए अस्पिताल में भर्ती कराए गया और शीवीच लकसर से बड़ी खबर आपको बताने जा रहे हैं जहां कल पहुचेंगे पॉलिस महाने देशे को उत्रा खंड़ा शुक कुमार डेजीपी लकसर में चंद समवाद करने वाले हैं बढ़ती समस्याओं पर लोगों से सुझाओं भी लेंगे बढ़ती समस्याओं को जानने के लिए की भी कोशिश की जाएगी पॉलिस और पबलिक के भी समन्वे बिठाने की भी कोशिश जोस वक्त जा रहे हैं इसी कड़ी में लकसर से बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं जहाँ पर पोलिस महाने देशा को त्वला खटन अशोग कुमार लकसर के दौरे पर रहने वाले हैं देशी पी लकसर में जन समवाद कारिकरम में शिरकत करने वाले हैं जहाँ बड़ी समस्या उसे लेकर वहाँ पर लोगों से समवाद किया जाएगा वही पर लोगों से समस्या जानने की कोशिश की जाएगी और पोलिस और पबलिक के भी समन्वे बिठाने की भी कोशिश की आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरुका